Welcome back to Nayanshri classes and this is Nayanshri. आशा करती हूँ कि आप सभी लोग एकदम अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई भी उतने ही अच्छे से कर रहे होंगे। आज हमें हिस्ट्री में प्रैक्टिस करनी है। ये हमारा हिस्ट्री का प्रैक्टिस का दूसरा वीडियो है। अगर आप लोगों ने प्रैक्टिस का पहला वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस आपको बताए जाएंगे प्रैक्टिस में, वो सभी ऐसे क्वेश्चंस हैं जो UPSSSC की परीक्षा में कभी ना कभी आपसे पूछे गए हैं, क्योंकि UPSSSC के द्वारा कई सारी परीक्षाएं ऑर्गेनाइज़ की जाती हैं। उन्हीं परीक्षाओं में आपके पूछे हुए क्वेश्चंस यहाँ पर मैंने लिए हुए हैं। सभी के सभी क्वेश्चन महत्वपूर्ण हैं। सो आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है आपसे कि कौन सा साहित्य संगम साहित्य के रूप में प्रसिद्ध है? तो संगम साहित्य के रूप में आपका तमिल साहित्य प्रसिद्ध है। कौन सा? तमिल साहित्य आपका प्रसिद्ध है। जो आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा यहाँ पर। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन आपसे है कि प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर है? तो ये जो विरूपाक्ष मंदिर है ये बेसिकली एक ऐसा मंदिर है जो भगवान शिव को समर्पित है। किसको? भगवान शिव को समर्पित है। ये आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर बेसिकली क्यों फेमस है। तो ये भगवान शिव को समर्पित एक मंदिर है। अपार्ट फ्रॉम दिस विरूपाक्ष मंदिर हम्पी में है। कहाँ पर है? हम्पी में है। हम्पी आपका कर्नाटक में है। आपको स्टेट ज़रूर पता होना चाहिए कि हम्पी कहाँ पर है। तो ये कर्नाटक में है। हम्पी जो है आपके विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी। ये जो हम्पी है आपके किस साम्राज्य की राजधानी थी? विजयनगर साम्राज्य की। मैंने आप लोगों को विजयनगर साम्राज्य पढ़ाया हुआ है, जाकर देख लीजिएगा। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी आपकी हम्पी। आपका ये जो विरूपाक्ष मंदिर है ये तुंगभद्रा नदी के दक्षिण किनारे पर स्थित है। तो ये भी आपको याद रखना है कि ये तुंगभद्रा जो आपकी रिवर है तुंगभद्रा, इस रिवर के दक्षिण में स्थित है। ठीक है, तुंगभद्रा के दक्षिणी किनारे पर आपका ये स्थित है। तो इतनी चीज़ें आप लोगों को विरूपाक्ष मंदिर के बारे में याद रखनी है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन आपके सामने है, सिंचाई के लिए 16 मील लंबी झील का निर्माण इनमें से किस चोल शासक के शासक के द्वारा करवाया गया था? आपको ये बताना था कि जो आपके सिंचाई के लिए एक 16 मील लंबी एक झील है, इसका निर्माण किस चोल शासक के द्वारा करवाया गया था? तो राजेंद्र प्रथम ने करवाया था। किसने? राजेंद्र प्रथम ने। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। हालांकि ये सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो परीक्षा में पूछे गए हैं, तो इन क्वेश्चंस को आपको ध्यान से पढ़ना है। 16 मील लंबी झील का निर्माण किसने करवाया था? राजेंद्र प्रथम ने। इन्होंने गंगा घाटी में अभियान की सफलता के उपलक्ष्य में गंगे कुंड की उपाधि धारण कर रखी थी। कौन सी? गंगे कुंड। गंगे कुंड ये इन्होंने उपाधि धारण कर रखी थी, ये आपको याद रखना है। अपार्ट फ्रॉम दिस इन्होंने गंगे कुंड चोलपुरम को अपनी नई राजधानी बनाया था। तो राजधानी अगर आपसे पूछा जाए तो एटलीस्ट आपको राजधानी इनकी पता हो कि इन्होंने अपनी जो राजधानी बनाया था वो किसको बनाया था? गंगे कुंड चोलपुरम। ठीक है, चोलपुरम।
और इन्होंने अपनी नई राजधानी के समीप ही चौल गंगम नामक एक झील का निर्माण करवाया था। कौन सी झील? चौल चौल गंगम। चौल गंगम नामक झील का निर्माण इन्होंने अपनी, ये जो इन्होंने राजधानी बसाई थी, इसी के समीप करवाया था। इतनी चीज़ें आप लोगों को याद रखना है, फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि चौल अभिलेखों के अनुसार जैन सभाओं को दान में दी जाने वाली भूमि को क्या कहा जाता था? तो आप सभी को मैं बताई हुई हूँ कि आपके चौल अभिलेखों के अनुसार जैन सभाओं को दान में दी जाने वाली भूमि क्या कही जाती थी? पल्ली छादम। क्या? पल्ली छादम। तो ये आप लोगों को याद रखना है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके जो वीडियोस हिस्ट्री के, जियोग्राफी के, पॉलिटी के बनाए गए हैं, उसमें मैंने थरली हर एक टॉपिक को डिस्कस किया है UPSSSC PET परीक्षा के लिए, तो आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। वो काफ़ी हेल्पफुल वीडियोस होंगे आप सभी के लिए। और क्वेश्चन का आंसर आपको मिल ही गया होगा कि जैन सभाओं को दान में दी जाने वाली भूमि जो थी उसको क्या कहा जाता? उसको कहा जाता था पल्ली छादम। ठीक है। गैर ब्राह्मणों ब्राह्मणों को दी जाने वाली भूमि को क्या कहा जाता? वेल्लन बगाई। क्या? वेल्लन बगाई। तो देखिए आपको कुछ कुछ टर्म्स जो हैं याद रखने होंगे, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ। अगला लिखिएगा, गैर गैर ब्राह्मणों को जो दी, दी जाने वाली भूमि थी, गैर ब्राह्मणों को दी जाने वाली भूमि को क्या कहा गया? वेल्ला वेल्ला वेल्ला, वेल्लन बगाई। ठीक है, बगाई। इसका आपको इस तरीके से नाम भी मिल जाएगा, वेल्लन वेल्लन वगाई। ठीक, तो दोनों आप लोगों को याद रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। ये तो गैर ब्राह्मणों को हो गई। स्कूल विद्यालयों की व्यवस्था के लिए दान में दी जाने वाली भूमि भी होती थी चौल अभिलेखों के अनुसार। तो स्कूल विद्यालय को जो व्यवस्था होती थी स्कूल और विद्यालय की, उस उस टाइम भी व्यवस्था होती थी शिक्षा के लिए। तो इनको दी जाने वाली जो भूमि थी उसको सालाभोग कहा गया। तो लिख लीजिएगा, स्कूल और विद्यालय, इनको दी जाने वाली जो भूमि थी इस स्कूल और विद्यालयों को, इनको कहा जाता था शाला भोग, शाला भोग। ठीक, शाला भोग। ब्राह्मणों को दान में दी जाने वाली भूमि को ब्रह्मदेय कहा जाता था। किसको? ब्राह्मणों को। तो ये टर्म्स आपको देखो याद रखना है, हिस्ट्री में कुछ टर्म्स आपको ज़रूर से याद रखने होते हैं। सीधा सीधा क्वेश्चन इनसे पूछ लिया जाता है। ब्रह्मदेय क्या? ब्रह्मदेय। तो इतनी चीज़ें आप लोगों को याद रखना है। पहला तो जैन सभाओं को दान में दी जाने वाली भूमि क्या थी? पल्ली छादम। उसके बाद गैर ब्राह्मणों को वेल्लन मगाई, स्कूल और विद्यालयों को शाला भोग, ब्राह्मणों को ब्रह्मदेय। और यहीं पर आप नीचे लिखी लिख लीजिएगा जैन सभाओं को, जैन सभाओं को दी जाने वाली भूमि को क्या कहा गया? इसको कहा गया पल्ली छादम।
ठीक, ये रहा आपका आंसर। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आशा करती हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा। कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। क्वेश्चन आपसे कि पाल वंश का पहला शासक कौन था? पाल वंश का पहला जो शासक था वो गोपाल था। कौन था? गोपाल। सिंपल है याद रखना, पाल वंश का पहला शासक गोपाल था। गोपाल ने आपके लगभग, आपको ये याद नहीं रखना है, खाली इतना याद रखिएगा कौन था शासक। तो 750 से इन्होंने 770 ईस्वी तक इन्होंने शासन किया था। किसने? गोपाल ने। ठीक, गोपाल ने शासन किया था। और ये बौद्ध मतानुयायी था और नालंदा में उसने एक बिहार का भी निर्माण करवाया था। अगर पूछा जाए तो आपको बस इतना ही याद रखना है कि नालंदा में एक बिहार का निर्माण इन्होंने करवाया था। किसका? एक बिहार का, ठीक, निर्माण करवाया था। ठीक है, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, वन मिनट। क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि पाल साम्राज्य भारत के किस हिस्से से संबंधित है। जैसे आपको मैंने सिखाया हुआ है कि आप कैसे डिसाइड करते हैं कि भारत का कौन सा पूर्वी हिस्सा है, कौन सा पश्चिमी हिस्सा है, कौन सा आपका दक्षिणी हिस्सा है, कौन सा उत्तरी हिस्सा है। जैसे ये आपका मान के चलिए इंडिया है, ठीक है, इंडिया में मैंने आपको सिखाया हुआ है, इस तरीके से आप डिसाइड करते हैं, इस तरीके से मान के चलिए। तो इस तरीके से ये आपके नॉर्थ होते हैं जो ऊपर वाले हैं, ये वाले साउथ होते हैं, ये वाले क्या होते हैं, पूर्वी होते हैं, और ये वाले कौन से होते हैं, पश्चिमी होते हैं, यानी ये ईस्ट होते हैं, ये वेस्ट होते हैं। मैंने आपको सिखाया हुआ है। तो आपका जो पाल साम्राज्य था ये आपके बंगाल और बिहार में था। कहाँ पर? बंगाल और बिहार में था, बंगाल और बिहार से संबंधित था। अब ये बंगाल और बिहार से संबंधित है तो बंगाल कहाँ पर है? यहाँ पर है। तो ये कहाँ पर संबंधित हुए? ओबियस सी बात है पूर्वी हिस्से में संबंधित हुए। तो ये आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक, आपके इस वंश के संस्थापक जो थे पाल साम्राज्य के, पाल वंश के संस्थापक वो कौन थे? गोपाल थे। अभी अभी मैंने आपको बताया हुआ है ऊपर कि पाल वंश के संस्थापक गोपाल थे। लेकिन आपके पाल साम्राज्य के एक शासक थे, शासक जिनका नाम क्या था? इनका नाम था धर्मपाल। इनके बारे में आप लोगों को याद रखना ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। धर्मपाल, धर्मपाल ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय और सोमपुरी के विहारों की स्थापना की थी। धर्मपाल ने, ये पूछा जाता है विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी, तो आपको याद रखना है धर्मपाल ने की थी। मैं यहाँ पर लिख देती हूँ विक्रमशिला विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय और, और सोमपुरी में, कहाँ पर? सोमपुरी में, सोमपुरी में विहार, सोमपुरी में विहारों की स्थापना इन्होंने की थी, स्थापना की थी। इतनी चीज़ें आप लोगों को याद रखना है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे कि बारहवीं शताब्दी के आरंभ में दिल्ली पर किसका शासन था? तो बारहवीं शताब्दी के आरंभ में तोमर वंश का शासन था। किसका? तोमर वंश का शासन था। तोमर वंश के बारे में आप लोगों को मैंने बहुत अच्छे से डिस्कस किया हुआ है, इसीलिए मैं आपसे बार बार रिक्वेस्ट करती हूँ कि आपके पास अभी टाइम है, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। आप प्लेलिस्ट में जाइए, हिस्ट्री के जित पाँच छः ही वीडियोज़ हैं, ज़्यादा वीडियोज़ नहीं हैं, तो उनको देखिए। मॉडर्न हिस्ट्री के पाँच छः वीडियोज़ हैं, कुछ और भी वीडियोज़ हैं आपके एंशिएंट के, मिडिएवल के हैं, तो कुल मिला के आपके आठ दस ही वीडियोज़ होंगे। उन आठ दस वीडियोज़ में आपका हिस्ट्री पूरा कवर हो जाएगा। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप उन वीडियोज़ को देख लीजिए, आपका एक एक डाउट क्लियर हो जाएगा। वहीं से आपसे क्वेश्चन पूछा जाना है। और जो आपका ये वंश था तोमर वंश, तोमर वंश का जो प्रसिद्ध शासक था वो क्या था? अनंगपाल। और मैंने अनंगपाल के बारे में आपको डिस्कस किया है। ठीक, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन आपके सामने है कि चरक संहिता संबंधित है। चरक संहिता किससे संबंधित है? आपको बताया गया है कि ये आपके चिकित्सा से संबंधित है, आयुर्वेद, आयुर्वेद से। थर्ड ऑप्शन आपका एकदम करेक्ट होगा। ये पूछा जाता है कि चरक संहिता ये आपका किस भाषा में है, तो ये संस्कृत भाषा में है। किसमें है? संस्कृत भाषा में है, ये आपको याद रखना है। और इसके जो रचयिता थे, किसके? चरक संहिता के रचयिता आप लोगों को याद रखना है। रचयिता जो थे वो चरक ही थे। कौन थे? चरक थे। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किनके बीच तक्षशिला स्थित है? तक्षशिला, तक्षशिला आपके सिंधु और झेलम के बीच स्थित है। किसके? सिंधु और झेलम के बीच आपका स्थित है तक्षशिला। ठीक, तक्षशिला अगर देखा जाए तो ये वर्तमान पाकिस्तान में स्थित है। कहाँ पर? वर्तमान पाकिस्तान में स्थित है। ठीक, आप सभी लोगों को चाणक्य के बारे में पता होगा, मैंने बहुत अच्छे से डिस्कस किया हुआ है। ये जो चाणक्य थे ये तक्षशिला विश्वविद्यालय का ही आचार्य था। किसका? तक्षशिला विश्वविद्यालय का आचार्य था। तक्षशिला प्राचीन भारत का एक शैक्षिक केंद्र था। ये आपको याद रखना है कि तक्षशिला हमारे प्राचीन भारत का एक शैक्षिक केंद्र हुआ करता था, शैक्षिक केंद्र हुआ करता था। ठीक है, अब उस टाइम तो हमारे इतने विश्वविद्यालय थे नहीं, बस कुछ गिने चुने थे, उन्हीं को याद करना है आपको। ठीक, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है वन मिनट, अभी आपको पूरा क्वेश्चन दिख रहा होगा। क्वेश्चन आपसे है कि भारत में नवपाषाण काल गुफा चित्रकारी कहाँ मिलती है? तो नवपाषाण कालीन जो गुफा में चित्रकारी जो आपको मिलती है वो आपको मिलती है कहाँ पर? भीमबेटका में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आपसे ये पूछा जाता है कि भीमबेटका की गुफाएं कहाँ पर हैं? तो भीमबेटका की जो गुफाएं हैं वो आपकी कहाँ पर हैं? ये मध्य प्रदेश में है। कहाँ पर है? ये मध्य प्रदेश में है, याद रखिएगा। अपार्ट फ्रॉम दिस इनको जो है यूनेस्को में विश्व विरासत स्थल में शामिल भी किया गया है। यूनेस्को में विश्व विरासत स्थल में आपकी भीमबेटका को शामिल किया गया है। ठीक, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन आपके सामने है, आप लोग एक मिनट दीजिएगा, मैं आपको समझा देती हूँ, कोई इसमें आपको ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है। क्वेश्चन है आपसे कि निम्न में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है। पहला है आपसे औरंगजेब की मृत्यु, डैश लिखा हुआ है। उसके बाद है मुस्लिम युग की शुरुआत, फिर डैश है। फिर उसके बाद है आपका शक संवत की शुरुआत, फिर आपका डैश है। उसके बाद आपको जो लिखा हुआ है वो है। नेक्स्ट है आपका कलिंग युद्ध। तो आपको अब समझ में आ गया होगा। अब आपको बताना है, यहाँ पर ये चार आपको दिए गए हैं, इनमें से कौन सा आपका सही नहीं है। जैसे अगर हम बात करें औरंगजेब की मृत्यु की, तो औरंगजेब की मृत्यु कब हुई थी बताइए? ये 1707 में हुई थी, 1707 ईस्वी, एडी। और ये आपका बीसी क्या है, इसका मैं अभी मतलब समझा देती हूँ। औरंगजेब की जो मृत्यु है वो 3 मार्च को हुई थी और आपके सन 1707 में हुई थी। देखिए औरंगजेब की मृत्यु काफ़ी महत्वपूर्ण है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है ये, छोटी से छोटी परीक्षा से लेकर बड़ी से बड़ी परीक्षा में भी पूछा गया है, पीसीएस में एक बार पूछा गया है, जब सीक्वेंस लगाने को दिया जाता है तो वहाँ पर पूछा गया था। तो याद रखिएगा कि औरंगजेब की मृत्यु कब हुई थी। अब यहाँ पर एडी का मतलब होता है आपका एनोडोमिनी। क्या होता है? एनो डोमिनी, एनो डोमिनी। अगर आप इंग्लिश में याद रखना चाहते हैं तो आप याद रख लीजिएगा, अदरवाइज़ आपको तो यही याद रखना है ईस्वी में, ठीक है। अगर हम बात करें बीसी की, तो बीसी का मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट। क्या होता है? बिफोर क्राइस्ट, ठीक। सो आपको ये दोनों टर्म याद रखना है। नेक्स्ट है आपसे मुस्लिम युग की शुरुआत। तो जो मुस्लिम युग की शुरुआत है ये बिल्कुल आपकी करेक्ट दी गई है 622, ठीक। अगर हम बात करें शक संवत की शुरुआत, तो जितने भी संवत हैं मैंने आपको पढ़ाए हुए हैं, शक संवत की शुरुआत भी आपकी बिल्कुल करेक्ट दी गई है। कलिंग युद्ध भी आपका बिल्कुल करेक्ट दिया गया है। तो यहाँ पर आपका क्या मैच नहीं हो रहा, सिर्फ औरंगजेब की मृत्यु आपको गलत दी गई है, बाकी आपके सब सही हैं, ठीक। सो आपको याद रखना है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर अजंता एलोरा की गुफाएं स्थित हैं? आप सभी को पता है कि औरंगाबाद में है। औरंगाबाद कहाँ पर है? तो ये महाराष्ट्र में है, ठीक, याद रखना है आपको, ये महाराष्ट्र राज्य में है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन आपके सामने है, ये आपसे पिछली बार का जो pet exam हुआ था उसमें पूछा गया था कि निम्नलिखित में से किस क्रम भारत में आए। यहाँ पर आपको मैंने ये नहीं दिया हुआ है कि आपका सीक्वेंस किस तरीके से होगा। अब मैं आपको ऑप्शन दे देती हूँ, तीन एक, वन मिनट, मैं इस तरीके से दे देती हूँ, तीन एक दो। पहला ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन बी आपके सामने है दो तीन एक, तीसरा ऑप्शन आपके सामने है दो एक तीन, चौथा ऑप्शन आपके सामने है एक एक दो, तीन। अब आप बताइए कौन सा करेक्ट होगा। तो ये जो टॉमस रो हैं ये आपके जहांगीर के शासनकाल में आए थे। टॉमस रो कहाँ, किसके शासनकाल में आए थे? ये जहांगीर के शासनकाल में आए। और ये ब्रिटेन के राजा जेम्स जो थे, राजा जेम्स, राजा जेम्स प्रथम, राजा जेम्स प्रथम के राजदूत थे और ये आपके 1615 ईस्वी में सूरत पहुँचे थे। आपसे ये पूछा जाता है, आपको खाली इतना याद रखना है कि किसके ये राजदूत थे और किसके शासनकाल में आए, तो जहांगीर के शासनकाल में आए थे 1615 ईस्वी में। ठीक है, नेक्स्ट है आपके फाह्यान। फाह्यान आपके किसके शासनकाल में आए, तो ये चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आए थे। मैंने आपको बहुत अच्छे से डिस्कस किया हुआ है वहाँ पर सारी चीज़ें चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आपके फाह्यान आए थे। तो ये इनके आने का जो क्रम बताया जाता है वो आपका 402 से 412 ईस्वी के करीब बताया जाता है, आपको याद रखना है। और जो आपके ये फाह्यान थे आपके चीनी यात्री थे, ये पूछा जाता है आपके कौन कहाँ से थे, तो ये बेसिकली चीन से थे, चीनी यात्री थे। नेक्स्ट है आपके ह्वेनसांग, तो इनको तो मैंने अभी डिस्कस किया है आपसे कुछ ही दिन पहले, आई I mean mean, पिछला जो वीडियो था उसी में डिस्कस किया हुआ है, हर्षवर्धन जब आपको बताया है। तो ये बेसिकली आपके हर्षवर्धन के टाइम पर आए थे। हा से ह्वेनसांग, हा से हर्षवर्धन। अगर आप कुछ ट्रिक ऐसे बिठा लेंगे तो आपको आसानी होगी, क्योंकि इतने सारे जो आपको सीक्वेंस याद रखने होते हैं कि भाई कौन से जो है किसके शासनकाल में आए, तो यहाँ पर बहुत गड़बड़ हो जाता है और ऐसा ही प्रश्न आपसे पूछा जाता है। पिछली बार की पेट परीक्षा के दो फेज़ हुए थे, उसमें दोनों में ही आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया था, ये सीक्वेंस वाला, सीक्वेंस बिठाने को। तो देखिए आपको ध्यान रखना पड़ेगा। हर्षवर्धन के शासनकाल में आए थे आपके 606 से 647 के करीब में आए थे। ठीक, ये उसी टाइम आपके भारत आए थे, आपको खाली इतना ही याद रखना है। अब देखिए आप आसानी से ये क्रम बिठा लेंगे। सबसे पहले कौन आया होगा बताइए आप लोग? ओबियस सी बात है, सबसे पहले फाह्यान आए होंगे, उसके बाद कौन? उसके बाद आपके ह्वेनसांग, हर्षवर्धन, हर्षवर्धन के काल में ह्वेनसांग आए थे। कौन आए थे? ह्वेनसांग। और सबसे लास्ट में आपका कौन आया होगा? टॉमस रो। कभी भी याद रखना। तो देखिए ये तो बहुत सिंपल सी बात है कि मुगल आपके सबसे लास्ट में थे, तो इतना आपको ध्यान रखना है खाली। ठीक, अगर आपको ये नहीं पता है कि ये कब आए, ये नहीं आपको डेट नहीं याद है मान के चलिए, तो आपको ये तो पता है ना कि जहांगीर आपका मुगल था, तो मुगल था तो मुगल सबसे लास्ट में आए थे आपके, तो इतना तो आप कर लेंगे अब। ठीक, मूव करें अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आंसर आपका कौन सा सही होगा? आप जान गए होंगे कि हमारा ऑप्शन जो बी है वो बिल्कुल करेक्ट होगा, क्योंकि यहाँ पर आपका सीक्वेंस था दो तीन एक। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि विश्व प्रसिद्ध खजुराहो मूर्ति कलाएँ स्थित हैं। तो आपकी ये जो खजुराहो में आपकी जो मूर्ति कलाएँ हैं ये आपके मध्य प्रदेश में है। कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है, मध्य प्रदेश में है।
और आपसे ये पूछा जाता है कि ये आपका बेसिकली किन के द्वारा इनका निर्माण कर, करवाया गया, तो इनका संबंध आपके चंदेल शासकों से है। किससे है? चंदेल वंश के जो शासक थे इनसे है, चंदेल वंश के शासकों से है। इतना ज़रूर आपको याद रखना है कि चंदेल वंश से है। ठीक है, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ से सल्तनत काल से क्वेश्चन से आपके सामने, वन मिनट आप लोग दीजिएगा। अभी आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा। क्वेश्चन है कि पहली बार भारत पर आक्रमण करने वाला मुस्लिम कौन था? तो पहली बार भारत पर आक्रमण करने वाला जो मुस्लिम था वो मोहम्मद बिन कासिम था। कौन था? मोहम्मद बिन कासिम था। और आपसे ये पूछा जाता है कि पहली बार मुस्लिम आक्रमण कब हुआ, तो ये आपके 712 ईस्वी में हुआ था। कब? 712 ईस्वी में अरब आक्रमणकारी, अरब आक्रमणकारी, अरब आक्रमणकारी, ये जो अरब आक्रमणकारी था मोहम्मद बिन कासिम, कौन था? मोहम्मद बिन कासिम, इसके नेतृत्व में हुआ था। मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में हुआ था पहला मुस्लिम आक्रमण आपके 712 ईस्वी में। मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, अरब आक्रमणकारी मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में हुआ था। ठीक, महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि खजुराहो के प्रसिद्ध स्मारक किस राज्य में स्थित है? ये आपका द्वारा से आ गया। ये आपके बेसिकली कहाँ से हैं? तो ये आपके मध्य प्रदेश में है। अभी अभी आपको बताया गया है ये मध्य प्रदेश में है। आपसे जिला अगर पूछा जाए तो छतरपुर में। कहाँ पर है? छतरपुर एक जिला है एमपी में। इस छतरपुर जिला में आपको ये खजुराहो के प्रसिद्ध स्मारक देखने को मिलते हैं। और इनका निर्माण अगर बोला जाए, इनका बखान अगर बोला जाए कि किससे संबंधित है, तो चंदेल स्थापत्य कला से इनका संबंध है और चंदेल काल से ये संबंधित है। इनका निर्माण आपका 950 से 1050 ईस्वी के बीच करवाया गया था। अगर आप याद रख पाएँ तो बहुत अच्छी बात है। पूछा जाता है इनमें सबसे प्रसिद्ध जो मंदिर है वो कौन सा है, तो कंदरिया महादेव मंदिर है। अगर आपसे ऐसा नहीं पूछा जाएगा तो ये पूछा जाता है कंदरिया महादेव मंदिर आपका कहाँ पर है, तो अब आपको पता चल गया होगा कि कंदरिया महादेव मंदिर हमारा बेसिकली खजुराहो में है। ठीक, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आपसे क्वेश्चन है कि जयचंद, वन मिनट, आपको अभी पूरा क्वेश्चन दिख रहा होगा, अब आपको दिख रहा होगा। क्वेश्चन आपसे है कि जयचंद से विश्वासघात के कारण पृथ्वीराज चौहान की पराजय हुई, कालांतर में जयचंद कब और कहाँ मारा गया, ये आपसे पूछा गया है। तो आप सभी को पता होगा कि मोहम्मद गौरी ने ग्यारह सौ चौरानवे में कन्नौज के शासक जयचंद्र पर आक्रमण किया था। कब? ग्यारह सौ चौरानवे में। कन्नौज के शासक थे कौन? जयचंद थे। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कहाँ के थे, कन्नौज के शासक, कन्नौज के शासक जयचंद, जयचंद। इन पर आक्रमण किया गया था ग्यारह सौ चौरानवे में। किसके द्वारा? मोहम्मद गौरी के द्वारा किया गया था। ठीक, उसके बाद आपके मोहम्मद गौरी और जयचंद के बीच में चंदावर का युद्ध हुआ था। क्या हुआ था? चंदावर का युद्ध हुआ था। तो ये आपको याद रखना, चंदावर का युद्ध किस किस के बीच में हुआ था। तो ये आपके चंदावर का जो युद्ध है ये मोहम्मद गौरी और आपके किसके बीच में हुआ था? जयचंद के बीच में हुआ था। ठीक है, जयचंद, जयचंद्र के बीच में आपका हुआ था, जिसमें आपके जो जयचंद हैं ये आपके मारे गए थे। तो ये आपके बेसिकली क्या हो गए थे? मारे गए थे, और ये आपके मोहम्मद गौरी ये विजयी हुए थे। तो आपको यहाँ पर पता चल गया होगा कि आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा। आपका ऑप्शन जो सही होगा वो चौथा ऑप्शन सही होगा, क्योंकि यहाँ पर कहीं पर भी आपका मैच नहीं हो रहा है। सो आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन आपसे है कि मोहम्मद गौरी किस वर्ष पृथ्वीराज तृतीय से पराजित हुआ? क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा, मोहम्मद गौरी किस वर्ष पृथ्वीराज तृतीय से पराजित हुआ? तो आप लोगों ने तराइन के प्रथम युद्ध का जिक्र सुना होगा। किसका? तराइन का प्रथम युद्ध। तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था तराइन का प्रथम युद्ध? तो ये तो बहुत सिंपल है, ये ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था, द्वितीय बानवे में हुआ था। तो आपका जो तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था ये आपका मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय के मध्य में हुआ था। किसके बीच में? मोहम्मद गौरी, मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय के बीच में, पृथ्वीराज तृतीय के बीच में हुआ था, जिसमें आपके पृथ्वीराज तृतीय से पराजित हुआ था कौन? मोहम्मद गौरी। कौन? मोहम्मद गौरी ये पराजित हुए थे आपके, पराजित हुए। तो आपको यहाँ पर आंसर मिल गया होगा ग्यारह सौ इक्यानवे। ग्यारह सौ इक्यानवे में आपका क्या हुआ था? तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था। फिर इसके बाद आपका तराइन का जो दूसरा युद्ध है, द्वितीय युद्ध जिसे आप कहेंगे, तो वो आपका ग्यारह सौ बानवे में हुआ था। तो आप यहाँ पर ज़रूर से याद रखिएगा कि तराइन, तराइन का दूसरा युद्ध, द्वितीय युद्ध से कहेंगे आप, द्वितीय लिखिएगा तो वो ज़्यादा अच्छा लगेगा आपको। वन मिनट, द्वितीय, द्वितीय युद्ध। तराइन का जो द्वितीय युद्ध है, मैंने अभी अभी आपको बताया, ये ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। इसमें ये आपको याद रखना है कि ये बेसिकली आपके मोहम्मद गौरी फिर से इन्हीं के बीच में हुआ था, ठीक है, कुछ अलग नहीं है। मोहम्मद गौरी आपका और किसके बीच में हुआ था? पृथ्वीराज तृतीय, क्योंकि मृत्यु तो किसी की हुई नहीं थी भाई, पराजय हुआ था खाली। तो ये आपके पृथ्वीराज तृतीय और फिर से मोहम्मद गौरी के बीच में हुआ। लेकिन अब आपको ये याद रखना है कि कौन पराजित हुआ। मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज तृतीय को पराजित किया इस बार। तो आपके मोहम्मद गौरी पिछली बार तो इनकी पराजय हो गई थी, इस बार ये आपकी विजयी प्राप्त हुए, ठीक है, और ये आपके पराजय हुए इसमें, ठीक, पराजय, ये आपको याद रखना है। देखिए मैं फिर से समझा देती हूँ। तराइन का प्रथम युद्ध आपका ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था, उसमें तो आपके मोहम्मद गौरी की पराजय हुई थी। जब आपका जो आपका तराइन का दूसरा युद्ध हुआ, द्वितीय युद्ध हुआ, तो उसमें मोहम्मद गौरी जो हैं आपके, ये आपके विजय हुए और पृथ्वीराज तृतीय को पराजय मिली इसमें, ठीक। सो आपको आंसर मिल गया होगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो जो कि आपसे है कि अमीर खुसरो का जन्म स्थान है। अमीर खुसरो का जो जन्म स्थान है वो बेसिकली क्या है, ये उत्तर प्रदेश में वर्तमान कासगंज, जिसे काशीनगर आप कहते हैं, कासगंज जिले के पटियाली नामक स्थान पर इनका जन्म हुआ था। मैं यहाँ पर लिख देती हूँ अमीर खुसरो का जन्म, अमीर खुसरो का जन्म कब हुआ था? ये इनका हुआ था बारह सौ तिरपन में, बारह सौ तिरपन ईस्वी में हुआ था। कहाँ पर? तो ये यूपी के उत्तर प्रदेश के वर्तमान, उत्तर प्रदेश के वर्तमान कासगंज, कासगंज, कासगंज को हम लोग अब क्या कहते हैं? तो हम लोग काशी नगर कहते हैं, काशी नगर, काशी नगर, काशी रामनगर, काशी रामनगर, काशी नाम रामनगर जिले के पटियाली नामक स्थान पर हुआ था, पटियाली। अब आपको क्लियर हो गया होगा, अगर आपको कासगंज मिले तब भी सही है और पटियाली मिले तब भी सही है, और अगर आपसे स्टेट पूछा जाए तो यूपी आपका सही होगा। ये पटियाली लिखा है, पटियाली नामक स्थान पर इनका जो है जन्म हुआ था। अपार्ट फ्रॉम दिस, ये आपके बहुत महत्वपूर्ण इसलिए हैं क्योंकि इन्हें उर्दू का, देखिए ध्यान से सुनिएगा, इन्हें उर्दू का, खड़ी बोली का, उर्दू, खड़ी बोली और आपके कव्वाली, उर्दू, उर्दू खड़ी बोली, कव्वाली और तबला, तबला का जनक माना जाता है। सो इतनी चीज़ें आपको याद रखना है। कभी भी कभी पूछ लिया जाता है तबला का जनक किसे माना जाता है, इंडियन आर्ट एंड कल्चर जब आपसे पूछा जाता है तो पूछ लिया जाता है। तबला का जनक अमीर खुसरो को माना जाता है। उर्दू का, खड़ी बोली का, कव्वाली का जनक इन्हें ही माना जाता है, ठीक। ये आपको याद रखना है। ये आपको पता होगा कि आपके जो अमीर खुसरो हैं इनको क्या कहा जाता है, इनको तूती ए हिंद बोला जाता है, तूती ए हिंद इनको बोला जाता है। इन्होंने कौन से ग्रंथ लिखे हुए हैं मैं एक बार उनको भी बताना चाहूँगी। आपसे जब पूछा जाएगा तो कम से कम आपको पता तो रहे। इन्होंने बेसिकली लिखा हुआ है तुगलकनामा। क्या लिखा है इन्होंने? तुगलकनामा। तुगलकनामा आपसे पूछा जाता है तो तुगलकनामा आपको सबसे पहले याद रखना है। तुगलकनामा इन्होंने लिखा हुआ है। इसके बाद इन्होंने नूर सिपर, सिपहर लिखा हुआ है। क्या? नूह सिपहर, नूह सिपहर लिखा हुआ है। ये दोनों आपको याद रखना है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, वन मिनट आप लोग दीजिएगा। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि अमीर खुसरो जिन्हें कव्वाली का पिता और भारत का तोता भी कहा जाता है, किसके दरबारी कवि थे?
तो ये आपको याद रखना है, अलाउद्दीन खिलजी के दरबारी कवि थे। किसके? अलाउद्दीन खिलजी के ये दरबारी कवि थे। मैंने अभी आपको बताया इनके जन्म के बारे में, इन्हें तूती हिंद कहा जाता है। ये खिलजी के, अलाउद्दीन खिलजी के बेसिकली दरबारी कवि थे। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन है कि वन मिनट आप लोग दीजिएगा, रक्त और लोहा की नीति किसने अपनाई? जब मैंने आपको बलबन के बारे में बताया था तो याद करिए थोड़ा सा आप लोग कि मैंने आपको बताया था कि बलबन में, बलबन ने लोहा और रक्त नीति अपनाई थी। ठीक, तो आप याद रखना है यहाँ पर आपको कौन सा ऑप्शन सही होगा आपका थर्ड। और इन्होंने ही कहा था कि सुल्तान का जो पद है वो ईश्वर द्वारा द्वारा प्रदत्त है, और दूसरा इन्होंने कहा था कि सुल्तान का निरंकुश होना आवश्यक है। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि ये किसके दो प्रमुख जो हैं राजत्व के सिद्धांत थे, तो आपको इनके राजत्व के सिद्धांत याद रखना है बलबन की। मैंने तो आपको बताया हुआ है कि ईश्वर जो आपका सुल्तान है, सुल्तान, सुल्तान का पद ईश्वर प्रदत्त है, सुल्तान का पद ईश्वर द्वारा प्रदत्त है, ईश्वर द्वारा प्रदत्त होता है। उसके बाद इन्होंने दूसरा जो राजत्व सिद्धांत दिया था, उन्होंने कहा था कि सुल्तान जो है, सुल्तान का निरंकुश होना, सुल्तान का निरंकुश होना, निरंकुश होना क्या है, सुल्तान का निरंकुश होना आवश्यक है, ये इन्होंने कहा था, आवश्यक है। ठीक, याद रखिएगा ये इनके राजत्व सिद्धांत थे, राजत्व सिद्धांत। ठीक है, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि अलाउद्दीन खिलजी द्वारा बनवाया गया प्रसिद्ध अलाई दरवाज़ा कहाँ स्थित है? तो ये नई दिल्ली में स्थित है। कहाँ पर? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि अलाउद्दीन खिलजी के शासन काल की अवधि क्या थी? तो इनके शासनकाल की जो अवधि है अलाउद्दीन खिलजी के, ये बारह सौ छियानवे से कब? बारह सौ छियानवे से आपके तेरह सौ सोलह आपके ईस्वी थी। तो आपको यहाँ पर याद रखना है कि कौन सा सही होगा, बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह ईस्वी। फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, जो कि आपसे है कि भारत पर तैमूर ने किस वर्ष आक्रमण किया? ये भी पूछा जाता है कि तैमूर ने किसके शासनकाल में आक्रमण किया, और ये भी पूछा जाता है कि किस वर्ष इन्होंने आक्रमण किया। तो आपके जो बेसिकली तैमूर थे, ये आपका एक मध्य एशिया का मंगोल सेना नायक था, जिसने आपके 1398 में, कब? 1398 ईस्वी में तुगलक वंश के जो अंतिम शासक थे, तुगलक वंश के, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये, तुगलक वंश के अंतिम शासक, तुगलक वंश के अंतिम शासक, शासक कौन थे तुगलक वंश के अंतिम शासक? तो ये आपके थे नासिरुद्दीन महमूद। कौन थे? नासिरुद्दीन महमूद, नासिरुद्दीन रुद्दीन महमूद। नासिरुद्दीन महमूद के समय इन्होंने जो है भारत पर आक्रमण किया था। तो ये पूछा जाता है आपसे कि इन्होंने किस वंश में, किस वंश के समय आक्रमण किया, उनका अंतिम मतलब शासक कौन था जिस समय इन्होंने आक्रमण किया। तो आपको इतनी चीज़ें याद रखनी है। तुगलक वंश के अंतिम शासक जो थे नासिरुद्दीन महमूद, इनके टाइम पर इन्होंने आक्रमण किया था, ठीक है। तैमूर का यह आक्रमण तुगलक वंश और दिल्ली दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा विनाशकारी साबित हुआ था। तो आपको यहाँ पर याद रखना है थर्टीन नाइन्टी एट। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे कि किस शासक ने तुगलक वंश की नींव रखी। तो मैंने आपको तुगलक वंश बताया है, आपको याद होगा तुगलक वंश की जो नींव है वो गयासुद्दीन तुगलक ने रखी थी। किसने? गयासुद्दीन तुगलक। कौन सा ऑप्शन सही होगा? सेकंड ऑप्शन सही होगा। मैंने बताया था कि इसने आपकी गाजी मलिक की जो उपाधि है वो धारण कर रखी थी। जितनी भी उपाधियाँ हैं इन लोगों ने धारण कर रखी थी सबकी सब आपको बताई गई हैं, रिवीजन करिए आप लोग बस। तो आपके गयासुद्दीन तुगलक जो थे इन्होंने तुगलक वंश की नींव रखी थी। कब रखी थी? तो तेरह सौ बीस ईस्वी में इन्होंने नींव रखी थी। सिंचाई हेतु इन्होंने बेसिकली नहर निर्माण करने वाला ये गयासुद्दीन आपका जो था ये पहला शासक था। तो यहाँ पर लिख लीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है, मैंने तो वहाँ पर बताया हुआ है। सिंचाई हेतु, सिंचाई हेतु नहर निर्माण करने, निर्माण, निर्माण कराने वाला, नहर निर्माण कराने वाला यह पहला शासक था, यह पहला शासक था, ठीक है, याद रखिएगा, पूछा जाता है एग्जाम में। तो ये आपका आज की प्रैक्टिस का लास्ट क्वेश्चन था। आशा करती हूँ कि आपको समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है सो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you so much.